पुस्तक का नाम उदारता और दूरदर्शिता। लेखक पंडित श्रीराम शर्मा आचार्य। ऑडियो दो। जिस व्यक्ति के विचार उदार होते हैं और जो सदा अपने आप को दूसरों की सेवा में लगाए रहता है, उसके आसपास के लोगों के विचार भी उदार हो जाते हैं। स्वार्थी मनुष्य की संतान निकम्मी ही नहीं, वरन क्रूर भी होती है। ऐसी संतान माता पिता को ही कष्ट देती है। प्रतिकूल उदार मनुष्य की संतान सदा माता पिता को प्रसन्न रखने के काम करती है। जब उदारता के विचार मनुष्य के स्वभाव बन जाते हैं, अर्थात वे उसके चेतन मन को ही नहीं, वरन अचेतन मन को भी प्रभावित कर देते हैं तो वे अपना प्रभाव छोटे बच्चों और दूसरे संबंधियों पर भी डालते हैं। इस प्रकार हम अपने आसपास उदारता का वातावरण बना लेते हैं और इससे हमारे मन में अद्भुत मानसिक शक्ति का विकास होता है। विद्या के विषय में कहा जाता है कि वह जितनी हो अधिक दूसरों को दी जाती है, उतनी ही अधिक बढ़ती है। देने से किसी प्रकार वस्तु का बढ़ना यह विद्या के विषय में ही सत्य है। युधिष्ठिर महाराज ने राजसूय यज्ञ में विदाई और दान का भार दुर्योधन को दिया था और कृष्ण ने स्वयं लोगों के स्वागत का भार लिया था। कहा जाता है कि दुर्योधन को यह कार्य इसलिए सौंपा गया था जिससे कि वह मनमाना धन सभी को दे, पर जितना धन वह विदाई से दूसरों को देता था, उससे चौगुना धन तुरंत युधिष्ठिर के खजाने में आ जाता था। श्री कृष्ण सभी अतिथियों का स्वागत करते समय उनके चरण पकड़ते थे। इसके परिणाम स्वरूप उन्होंने अपना सम्मान खोया नहीं, वरन और भी बढ़ा लिया। जब राजसभा हुई तो एक शिशुपाल को छोड़ सभी राजाओं ने श्री कृष्ण को ही सर्वोच्च आसन के लिए प्रस्तावित किया, जो अपने मन को जितना दूसरों के हित में लगाता है, वह उसे उतना ही अधिक पाता है, और जो अपने मान अपमान की परवाह नहीं करता, वही संसार में सबसे अधिक सम्मानित होता है।
स्वार्थ भाव मन में क्षोभ उत्पन्न करता और उदारता का भाव शील उत्पन्न करता है। यदि हम अपने जीवन की सफलता को आंतरिक मानसिक अनुभूतियों से मापें तो हम उदार व्यक्ति के जीवन को ही सफल पाएँगे। मनुष्य की स्थायी संपत्ति, धन, रूप अथवा यश नहीं है। ये सभी नश्वर हैं। उसकी स्थायी संपत्ति उसके विचार ही हैं। जिस व्यक्ति के मन में जितने अधिक शांति, संतोष और साम्यवाद लाने वाले विचार आते हैं, वह उतना ही अधिक धनी है। उदार विचार मनुष्य की वह संपत्ति है जो उसके लिए आपत्ति काल में सहायक होती है। अपने उदार विचारों के कारण उसके लिए आपत्ति काल आपत्ति काल के रूप में आता ही नहीं, वह सभी परिस्थितियों को अपने अनुकूल देखने लगता है। उदार मनुष्य के मन में भले विचार अपने आप ही उत्पन्न होते हैं। इन भले विचारों के कारण सभी प्रकार की निराशाएँ नष्ट हो जाती हैं और उदार मनुष्य सदा उत्साहपूर्ण रहता है। उदार मनुष्य आशावादी होता है। निराशावाद और अनुदारता का जिस प्रकार सहयोग है, उसी प्रकार उदारता का सहयोग आशावाद और उत्साह से है। जब मनुष्य अपने आप में किसी प्रकार की निराशा की वृद्धि होता देखे तो उसे समझना चाहिए कि कहीं ना कहीं उसके विचारों में उदारता की कमी हो गई है। अतएव इसके प्रतिकार स्वरूप उसे उदार विचारों का अभ्यास करना चाहिए। अपने समीप रहने वाले व्यक्तियों से ही इसका प्रारंभ करें तो वह देखेगा कि थोड़े ही काल में उसके आसपास दूसरे ही प्रकार का वातावरण उत्पन्न हो गया है। उसके मन में फिर आशावादी विचार आने लगेंगे। जैसे जैसे उसकी उदारता का अभ्यास बढ़ेगा, उसका उत्साह भी उसी प्रकार बढ़ता जाएगा। इससे यह प्रमाणित होता है कि मनुष्य उदारता से कुछ खोता नहीं, कुछ ना कुछ प्राप्त ही करता है। कितने ही लोग कहा करते हैं कि दूसरे लोग हमारी उदारता से लाभ उठाते हैं। वास्तव में वह उदारता उदारता हो ही नहीं। वास्तव में वह उदारता उदारता ही नहीं जिसके पीछे पश्चाताप करना पड़े।
स्वार्थवश दिखाई गई उदारता के पीछे ही इस प्रकार का पश्चाताप होता है। सच्चे हृदय से दिखाई गई उदारता कभी भी पश्चाताप का कारण नहीं होती। उसका परिणाम सदा भला ही होता है। यदि कोई व्यक्ति हमारे उदार स्वभाव से लाभ उठाकर हमें ठगता है तो इससे हमारी नहीं, उस ठगने वाले की हानि है। दूसरों के दोष मत ढूंढिए। उदारता केवल रुपए पैसे द्वारा किसी की सहायता करने को ही नहीं कहते, वरन दूसरों के साथ ऐसा सद्व्यवहार करना जिससे उनका आंतरिक मन संतुष्ट और सुखी हो, एक बड़ी सराहनीय प्रवृत्ति है। संसार में दोषों की कमी नहीं है और अधिकांश मनुष्यों में गुणों की अपेक्षा दोषों की संख्या ही अधिक देखने में आती है। यदि आप उदार प्रकृति के हैं और ऐसे लोगों के दोषों पर पर्दा डालकर उनके गुणों को ही प्रोत्साहन देते हैं तो बहुत संभव है इससे उनका मानसिक सुधार हो जाए और उसके लिए वे सदैव कृतज्ञ रहें। दूसरों के दोष देखने की आदत बुरी है। दोष देखने की आदत पड़ जाने से सामने वाले व्यक्ति के दोष ही दोष दिखते हैं। उसमें अच्छे गुण भी हों, पर वे तिल का ताड़ बनाने की इस बुरी आदत के कारण वैसे नहीं दिखते जैसे कि तिनके की आड़ में पहाड़ छिप जाता है। दूसरों के दोष देखना, छिद्रान्वेषण करना महान मानस रोग है। इससे मुक्त होना चाहिए। भगवती पार्वती के दो पुत्र थे। एक की छह मुख और बारह आँखें थीं और दूसरे के हाथी जैसी लंबी नाक थी। पहला दूसरे की नाक हाथ से नापने लगता और दूसरा पहले की आँखें गिनने लगता। एक, दो, तीन, चार, दस, ग्यारह, बारह, बस फिर लड़ाई ठन जाती और वे आपस में खूब लड़ने लगते। माता पार्वती इनकी लड़ाई से परेशान हो गईं। वे डांटती पर वे न मानते। एक दिन उन्हें पकड़कर शंकर जी के पास ले गईं और बोली कि महाराज, ये लड़के दिन भर लड़ते रहते हैं, इन्हें किस तरह किसी तरह समझा दीजिए। ज्ञान निदान शंकर जो उनके झगड़े का कारण समझ गए और उन्होंने उन्हें बड़े प्रेम से पास बैठाकर दूसरों के ऐब देखने को बुराई समझा दी।
लड़कों ने लड़ना बंद कर दिया। इसलिए किसी ने कहा है, अगर है मंजूर तुझको बेहतरी, न देख ऐब दूसरों का तू कभी, कि बद बीनी आदत है शैतान की, इसी में बुराई की जड़ है छिपी। महात्मा सूरदास का बहुत सुंदर भजन है, हमारे अवगुण चित न धरो, इत्यादि। भगवान से की गई यह प्रार्थना हृदय को चुंबक जैसे पकड़ लेती है कि भगवान हमारे अपराधों को क्षमा करें, हमारे दोषों को न देखें। यह भाव हृदय में आते ही विचार आता है कि अपने अपराधों को क्षमा कराने वाले को दूसरों के अपराधों को स्वयं भी तो क्षमा करना चाहिए। हम जब स्वयं क्षमाशील होंगे तभी हमारे अपराध भी क्षमा हो सकेंगे। दूसरे के दोष देखना भगवान के प्रति कृतज्ञ होना है। हम शिकायत करते रहते हैं कि हमारा अमुक संबंधी ऐसा है, वैसा है। हम अपने उस संबंधी के उन विशेष गुणों का ख्याल ही नहीं करते जो अन्य लोगों में नहीं है। हम बहुधा यह भूल जाते हैं कि हमें जो संबंधी मिला है वह दूसरों के संबंधियों की अपेक्षा अधिक बातों में बहुत अच्छा है और व्यर्थ में ही हम अपने उस संबंधी के कारण अपने भाग्य को कोसते हैं। इसके अतिरिक्त हम इसलिए भी कृतज्ञ हैं कि हम अपने संबंधी की की गई हुई सेवाओं की सराहना नहीं करते। कृतज्ञता का सबक हमें भगवान राम से सीखना चाहिए। महर्षि वाल्मीकि राम के लिए कहते हैं, न स्मरत्युपकाराणं शतमध्यात्मवक्तया कथचिदुपकारेण कृते नैकेन तुष्यति। वे कौशल्यानंदन ऐसे हैं कि कि किसी के द्वारा अपने प्रति किए गए सैकड़ों अपराधों का भी स्मरण नहीं करती, किंतु यदि कोई किसी भी प्रकार उनका कैसा भी उपकार कर दे तो उससे ही उन्हें संतोष हो जाता है। महाकवि राम के इसी गुण के कारण उन्हें बार बार अनसूई कहकर स्मरण किया है। अनसूई अर्थात असूई दोष रहित, किसी के गुणों में दोष देखना अथवा किसी के गुणों से जलना ही असूया है। भगवान राम ना तो किसी के गुणों में दोष देखते थे और ना किसी के गुणों से जलते थे। राम भक्त को ऐसा ही होना चाहिए। पर दोष दर्शन के दोष से मुक्ति पाने के लिए हमें पर गुण चिंतन की आदत डालनी चाहिए और प्रतिपक्षी के गुणों का विचार करना चाहिए।